नमस्ते साथियो मैं सुरज चेतरी आप लोग सभी को फार्मिंग इंडिया एटूब चैनल पे स्वागत करता हूँ साथियो इन ओरिजिनल देशी मुर्गियों का ये सत्तर नमबर दिन है और ये सुबह का समय है तो इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि सत्तर नमबर दिन तक इन देशी मुर्गियों ने दाना कितना खाया है और सत्तर दिन में इनका वजन कितना होता है उसके बारे में तो प्लीज आप लोग ये वीडियो पूरे लास्तक ध्यांच देखना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले में आप लोग सभी को एक छोड़ी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आएं हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बैल आइकन हैं उसे भी पैस कर लिजिए ताके सबसे पहले आप लोग को वीडियो का नोट पेकरशन मिल जाएं साथियो हमारे पास अभी लगभग 270 देशी मुर्गिया है और इन 270 देशी मुर्गियों ने 70 नंबर दिन तक लगभग 370 केजी स्टाटर फीट खाया है देशी मुर्गियों के लिए जो स्टाटर फीड आता है वो अभी हम इन मुर्गियों को खाने के लिए दे रहे हैं और इन मुर्गियों ने 70 नंबर दिन तक लगभग 370 केजी स्टाटर फीट खाया है और उसके साथ-साथ फीट का खर्च कम करने के लिए हम इन मुर्गियों को धान भी खाने के लिए देते हैं और इन मुर्गियों ने अभी तक लगभग 110 केजी धान भी खाया है और इसके अलावा इन मुर्गियों को अभी तक हमने 3 वैक्सिन कर दिया है साथ दिन में इन मुर्गियों को हमने F1 वैक्सिन किया था जिसे रानीखेट वैक्सिन भी कहा जाता है 14 दिन में इन मुर्गियों को हमने IVD वैक्सिन किया था और 21 दिन में इन मुर्गियों को हमने रानीखेट का बूस्टर डोस दिया था और इसके अलावा इन मुर्गियों को हम समय समय पर विटामिन और केल्चियम भी दे रहे हैं और इस तरीके से पालने के बाद 70 दिन में इनका वजन कितना होता है वो अभी हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं और यहाँ आप लोग देख सकते हैं, सतर दिन में चार ओरिजिनल देशी मुर्गियों का वजण यहाँ दिखा रहा है, 2 केजी 660 ग्राम, अगर 4 देशी मुर्गियों का वजण 2 केजी 660 ग्राम होगा, तो उसके हिसाब से एबरेज वजण कितना होगा? 665 ग्राम, मतलब सतर दिन में एक देशी मुर्गी का वजन कितना आया है? 665 ग्राम शाथिओं इन मुर्गियों को अभी तक हमने जिस तरीके से देख भाल किया है जिस हिसाफ से दाना खाने के लिए दिया है उस हिसाफ से इन मुर्गियों का वजन कैसा है आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके जरूर बताईए